नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Searchadda24 में। दोस्तों, रेलवे की तरफ से एक बड़ी अपडेट आई हुई है। यहां पर दोस्तों रेलवे रिक्रूटमेंट सेल की तरफ से यहाँ पर एक वैकेंसी का अनाउंसमेंट हुआ है, जो कि वैकेंसी है ALP की, और यहाँ पर काफ़ी अच्छी मात्रा में वैकेंसी आई हुई है। और ये वैकेंसी अगर बात करें कौन से रीजन से आई हुई है, तो दोस्तों ये जयपुर रीजन से आई हुई है वैकेंसी, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों मैं बताना चाहूँगा जो ये वैकेंसी है दोस्तों, ये ओपन वैकेंसी नहीं है, ये वैकेंसी है जीडीसी वालों की, ठीक है। तो जो रेलवे में पहले से एम्प्लॉय हैं उनके लिए ही ये वैकेंसी है, ठीक है। वैकेंसी की अगर बात करें तो बहुत ही अच्छी मात्रा में वैकेंसी आई हुई है। अगर आप लोग एलिजिबल हैं तो इस वैकेंसी को मिस मत कीजिएगा, अप्लाई जरूर कीजिएगा, ठीक है। एक बार आपको मैं क्लियर कर दूँ, ये वैकेंसी जीडीसी वालों के लिए है, ठीक है, ओपन भर्ती नहीं है, बट वैकेंसी जो है बहुत अच्छी खासी आई हुई है, ठीक है। बहुत दिनों के बाद वैकेंसी आई हुई जीडीसी के अंदर, काफ़ी दिनों से इंतजार था जीडीसी की वैकेंसी का, और इस बार फाइनली रेलवे ने जीडीसी की वैकेंसी दे दी है। यहाँ पर फिलहाल सिर्फ जयपुर रीजन से आया है, तो धीरे धीरे बाकी रीजनों का भी आएगा, ठीक है। आप लोग वेट कीजिए, फिलहाल अभी तो सिर्फ जयपुर रीजन का ही आया हुआ है, ठीक है। नोटिफिकेशन जो है दोस्तों ये वाला मैं Telegram वाले ग्रुप में डाल दूंगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा। फिलहाल हम नोटिफिकेशन पर चलते हैं, देखते हैं नोटिफिकेशन में क्या क्या दिया गया और कितनी पोस्ट आई हुई है, सब कुछ हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर, तो आप लोग वीडियो के साथ जरूर बने रहिएगा, ठीक है। जहाँ भी आपको डाउट होता है आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर बोला गया है जीडीसी का नोटिफिकेशन नंबर दिया गया है, ये आप लोग देख लीजिएगा। 24 तारीख को नोटिफिकेशन आया था यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर डेट टाइम दिया गया है कब से आपका फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये आपका जो फॉर्म है 7 अप्रैल से फॉर्म आपका स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और क्लोजिंग डेट की अगर बात करें तो कब ये फॉर्म आपका समाप्त होगा, तो वो होगा आपका 6 मई को, ठीक है। इस दो डेट को याद करके रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट डेट है। पहला आपका ओपनिंग डेट यानी फॉर्म अप्लाई कब करेंगे, तो 7/4/2023 से फॉर्म आपका स्टार्ट हो जाएगा। क्लोजिंग डेट जो है, लास्ट डेट जो है आपकी 6 मई होने वाली है, तो इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा, इससे पहले ही आप लोग फॉर्म फिलअप कर दीजिएगा, लास्ट डेट का इंतजार नहीं करना है आपको, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या दिया गया, तो online application are invited from all serving regular railways employee of North Western Railways. तो दोस्तों यहाँ पर नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे की बात हुई है। अगर आप नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे के कर्मचारी हैं तो आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर साफ बोला गया कि all serving regular railways employees of North Western Railway, ठीक है। तो अगर वेस्टर्न रेलवे से अगर आप लोग हैं तभी अप्लाई कर सकते हैं, नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे, ठीक है। इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर और क्या बोला गया है, यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, आरपीएफ वाले एम्प्लॉय जो है वो एलिजिबल नहीं है इस वैकेंसी के लिए, ठीक है। आगे बात करते हैं क्या क्या दिया गया है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। जनरल डिपार्टमेंटल कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन लिखा गया है, यानी जीडीसी यहाँ पर बोला गया, जीडीसी का कोटा है यहाँ पर। आगे हम चलते हैं वैकेंसी के ऊपर, आखिर वैकेंसी कितनी है, तो यहाँ पर देखिए वैकेंसी की डिटेल दी गई है और यहाँ पर आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन मांगा गया है। नेम ऑफ द पोस्ट की अगर बात करें तो असिस्टेंट Loco Pilot की आई हुई पोस्ट है, ALP की पोस्ट है, ग्रेड पे यहाँ पर दिया गया है, देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पर बाकी कैटेगरी दिया गया है, किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है। यूआर के अंदर 120 वैकेंसी है, एससी के अंदर 36 है और एसटी के अंदर 18 वैकेंसी है और ओबीसी के अंदर 64 वैकेंसी है। टोटल अगर वैकेंसी की बात करें तो 238 वैकेंसी आ रखी है टोटल, ठीक है। मेडिकल कंडीशन क्या मांगा गया है, यहाँ पर ए वन मांगा गया है, तो अगर मेडिकल कंडीशन आपका ए वन है तभी अप्लाई कीजिएगा, वरना अप्लाई मत कीजिएगा, ठीक है। आपको मैं सलाह दे रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर बाद में क्या होगा, दिक्कत होगा फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे और मेडिकल के टाइम पे। तो अगर आपका ए वन कैटेगरी का मेडिकल है तभी अप्लाई कीजिएगा। यहाँ पे बात करें अगर मिनिमम क्वालिफिकेशन की, तो मिनिमम क्वालिफिकेशन मांगा गया है टेंथ आपके पास होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। साथ में आपके पास आईटीआई होना चाहिए। आईटीआई के साथ अगर आप अप्रेंटिसशिप है तभी भी चल जाएगा। यहाँ पर ट्रेड बोला गया है, आपकी ट्रेड कौन सी होनी चाहिए, इलेक्ट्रीशियन, इंस्ट्रूमेंट, मैकेनिक, ठीक है। यहाँ पर अपना सारा ट्रेड देख लीजिए जिस ट्रेड से आप लोग बिलोंग करते हैं, ठीक है। सेकंड में बोला गया अगर आपके पास ये नहीं डिग्री है, आईटीआई नहीं है, तो आपके पास डिप्लोमा है तभी भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दो यहाँ पर क्वालिफिकेशन मांगा गया है, एक तो टेंथ मांगा गया है, या तो आईटीआई या तो डिप्लोमा। यहाँ पर आप लोग चेक कर लीजिएगा आपकी क्या क्वालिफिकेशन है, उस क्वालिफिकेशन के हिसाब से आपको अप्लाई कीजिएगा। आगे बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, तो मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा गया है जो आपको मैंने बता दिया पहले ही। उसके बाद एज की अगर बात करें तो एज जो अपर लिमिट रखी गई है वो रखी गई है आपकी बयालीस साल तक, यानी 42 तक जनरल कैंडिडेट्स के लिए। उसके बाद 45 ईयर रखा गया है ओबीसी के लिए और 47 रखा गया एससी और एसटी के लिए, ठीक है। ये थोड़ा ध्यान दे दीजिएगा। आगे बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस कितनी होनी है, तो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर मेंशन नहीं है, यानी जीरो फीस है, ठीक है। आगे बात करते हैं जनरल इंस्ट्रक्शन क्या क्या दिया गया है, तो जनरल इंस्ट्रक्शन एक बार पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर साफ बोला गया कि serving regular railways employees of North Western Railway, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे से अगर आप बिलोंग करते हैं तभी ही आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, वरना अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ठीक है, ये सब आप लोग देख लीजिएगा। सेकंड पॉइंट की अगर बात करें तो सेकंड पॉइंट में मेन इंपॉर्टेंट बात यही बताई गई है कि जो आपका फॉर्म है, एप्लीकेशन है, वो लास्ट उसकी डेट बताई गई है, तो छः मई आपकी लास्ट डेट होने वाली है। छः मई दो हज़ार तेईस से आपको पहले आपका फॉर्म फिलअप कर देना है, ठीक है। बाकी जो भी आपको ज़रूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए होगा वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ही ध्यान में दीजिएगा, ठीक है। बाकी किसी अदर वेबसाइट पर मत जाइएगा, यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट दिया गया है और ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहीं से ही डाउनलोड कीजिएगा और यहीं से ही आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, ठीक है। अदर आपको नोटिफिकेशन पे नहीं जाना है, ठीक है, अदर वेबसाइट पे नहीं जाना है। बाकी जो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन हो तो हम Telegram वाले ग्रुप में डालेंगे ही, ठीक है, तो आप लोग वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। आगे बात करता हूँ फिफ्थ पॉइंट में, तो यहाँ पर मेडिकल फिटनेस की बात हुई है, ठीक है। तो मेडिकल फिटनेस आपकी उस टाइम भी चेक की जाएगी, जीडीसी के अंदर भी मेडिकल फिटनेस चेक किया जाता है, ठीक है, वहाँ भी आपका मेडिकल होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिए रिक्वायरमेंट प्रोसेस बताया गया, तो ये एक बार प्रोसेस आप लोग देख लीजिएगा। पहला जो बताया गया है, ठीक है, यहाँ पर सीबीटी एग्जाम होगा, जैसा कि आप सभी को पता है टू स्टेज में सीबीटी एग्जाम होगा। उसके बाद शॉर्ट लिस्ट होंगे तो उसके बाद साइको वालों को बुलाया जाएगा, साइको का होगा आपका, ठीक है। यहाँ पर बताया गया है कि आपका जो वन थर्ड का नेगेटिव मार्किंग भी होने वाला है यहाँ पर, ठीक है, इस बात को भी ध्यान दीजिएगा। बाकी यहाँ पर सेवन पॉइंट में अगर बात करें तो मोड ऑफ एप्लीकेशन क्या है, तो मोड ऑफ एप्लीकेशन जो है आपका ऑनलाइन होने वाली है और ये ऑफिशियल साइट है यहाँ पर जयपुर में आरआरसी जयपुर की ऑफिशियल साइट पर जाइएगा, वहाँ से आपको अप्लाई करना होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, देखते हैं आगे क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें दी गई हैं। तो यहाँ पर वही फोटोग्राफ की बात हुई है कि आप लोग कौन कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। यहाँ पर फोटो का साइज़ दिया गया है पंद्रह से लेकर चालीस के बी तक और सिग्नेचर का साइज़ दिया गया है यहाँ पर टेन टू ट्वेंटी के बी, ठीक है। और बाकी एम्प्लॉय सर्टिफिकेट जो है आपका यहाँ पर लगेगा, जो कि उसकी भी साइज़ दी गई है पच्चीस से पचास के बी तक आपका होना चाहिए, ठीक है। सिग्नेचर और लेफ्ट थंब का यहाँ पर बता दिया मैंने आपको दस से बीस के बी होना चाहिए, ठीक है।
बाकी यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा। बाकी यहाँ पर ट्वेल्थ पॉइंट में दिया गया डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन होगा आपका, ठीक है, सीबीटी होने के बाद। बाकी दोस्तों जो जो इंपॉर्टेंट था सब कुछ मैंने आपको डिस्कस कर लिया। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं क्या क्या दिया गया। तो आगे दोस्तों जैसे हम नीचे जाएंगे नोटिफिकेशन के नीचे तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा employ serving certificate for GDC। तो दोस्तों इस फॉर्म को आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, यही फॉर्म है आपका, ठीक है, रेगुलर एम्प्लॉय का। तो ये आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, इस फॉर्मेट में आप लोग को बनाना है, ठीक है। जैसे और नीचे जाते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह मिल जाएगा, ठीक है। ये तो आप लोग थोड़ा देख लीजिएगा क्योंकि ये तो रेगुलर बच्चे भी जानते हैं इस बारे में, तो आप लोग देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। फिलहाल दोस्तों जो नोटिस के अंदर था सब कुछ हमने डिस्कस कर लिया है, सब कुछ ए टू जेड जो भी इसमें दिया गया था, इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, सारी की सारी मैंने डिस्कस कर दी इस वीडियो के अंदर। फिर भी अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, उसके ऊपर हम नेक्स्ट वीडियो में बात कर लेंगे। यहाँ पे दोस्तों गौर करने वाली बात यह है कि जीडीसी की वैकेंसी तो यहाँ पर अनाउंसमेंट हो चुकी है रेलवे द्वारा, बट यहाँ पर जो जनरल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कोई वैकेंसी यहाँ पर अनाउंसमेंट नहीं की गई है। बट एक होप मिला है कि देखिए अगर जीडीसी की वैकेंसी इन्होंने अनाउंसमेंट कर दी है तो नॉर्मल कैंडिडेट्स जो है उनके लिए भी वैकेंसी अनाउंसमेंट होने वाली है हंड्रेड परसेंट, ये तो पक्का है। क्योंकि आपको पता है कि चौबीस के अंदर इलेक्शन है और चौबीस के अंदर इलेक्शन को देखते हुए ये तो कन्फर्म है कि वैकेंसी तो ज़रूर आएगी। अप्रैल के अंदर जीडीसी की वैकेंसी आई है तो मान के चलिए मई जून के अंदर भी आपको रेलवे की हंड्रेड परसेंट वैकेंसी देखने को मिलेगी। और ये कन्फर्म है कि एएलपी की वैकेंसी तो आनी ही आनी है, एएलपी और टेक्नीशियन की। ग्रुप डी की वैकेंसी का कुछ कहा नहीं जा सकता कि अभी आएगी कि नहीं आएगी, बट इतना तो कंफर्म है कि एएलपी टेक्नीशियन की वैकेंसी तो हंड्रेड परसेंट आने वाली है दो हज़ार चौबीस के पहले, ठीक है। क्योंकि चौबीस में आपको पता है कि इलेक्शन है और इलेक्शन से पहले तो वैकेंसी आना कंफर्म है दोस्तों। फिलहाल दोस्तों अगर आप एलिजिबल हैं तो इस फॉर्म को मिस मत कीजिएगा, अप्लाई जरूर कीजिएगा। बाकी दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।